Class nine की एक्सरसाइज वन पॉइंट सिक्स का क्वेश्चन नंबर टू है, जिसमें हमें फाइंड करना है इन वैल्यूज़ को। ठीक है, nine three by two, thirty two, two by fifteen and so on. So हम पहली क्वेश्चन की वैल्यू फाइंड करेंगे, जिसमें दिया है नाइन थ्री बाई नाइन की power three by two. So nine की power three by two, nine की पावर थ्री बाई टू को हम क्या लिख सकते हैं, three square three by two. ठीक है, तो हमने ये पढ़ा हुआ है कि पावर के ऊपर पावर होती है तो क्या होता है, पावर मल्टीप्लाई होती है। तो क्या हुआ इसका, three two multiply by three by two, तो टू से टू कैंसिल आउट हो गया, कितना बचा थ्री की पावर थ्री। तो ये कितना हो जाएगा, three multiply three multiply three, that is three three या नाइन, नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही सेकंड वाला भी है। सेकंड वाला क्या हुआ, थर्टी टू के कितने फैक्टर हो जाएंगे, तो इसको हम एल सी एम करके देख लेना। ठीक है, वैसे मैं डायरेक्ट बता देता हूँ, इसका ये हो जाएगा two multiply by two multiply two multiply two multiply two, कैसे, टू टू या फोर, टू या एट, टू या सिक्सटीन, टू या थर्टी टू, इसकी power two by five. Finally क्या हम लिख सकते हैं इसको, टू की पावर फाइव की पावर टू बाई फाइव। ठीक है, तो बेस सेम, एक बेस पे दो पावर है तो क्या हो जाएगा, पावर मल्टीप्लाई हो जाएगी, two by fifteen, two by five, five से फाइव कैंसिल, कितना हो गया टू की power two, that is four. Second वाले का आंसर हो गया ये। अभी हम थर्ड वाले का करेंगे। थर्ड वाले के फैक्टर क्या हो जाएंगे, अभी हमने करके देखा टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, फोर टाइम्स हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा ये टू की पावर फोर, ठीक है, पावर थ्री बाई फोर, तो ये कितना हो जाएगा टू की power four multiply three by four, four से फोर कैंसिल आउट, तो कितना हो गया ये टू की power three, that is two two जा फोर टू जा एट, एट इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, now fourth आते हैं। फोर में दिया है वन ट्वेंटी फाइव की power minus one by three, तो हमने लास्ट क्वेश्चन में किया होता है वन ट्वेंटी फाइव के फैक्टर कितने होते हैं, five multiply five multiply five, इस पे पावर कितनी है minus one by three. So next क्या होगा, five to the power three multiply minus one by three, तो थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, कितना बचा फाइव की पावर माइनस वन। इसको हम और क्या लिख सकते हैं, one by five. ठीक है, तो ये इसके दो आंसर हो जाएंगे, ये भी है ये भी है, पर दोनों की वैल्यू सेम रहेगी। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर टू फिनिश होता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, जो हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे।